Hello everyone, good morning, नमस्कार। 27 अक्टूबर 2021 और आज के The Hindu के मेन editorial को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। इसके न्यूज़ वाला पार्ट या तो इवनिंग में आएगा या सुबह 9 बजे आएगा। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। editorial की मैं थीम बता देता हूँ सबकी। पहले सेफ्टी फर्स्ट, ये मुल्लापेरियार डैम को लेकर है जो तमिलनाडु और केरला के बीच में अभी इश्यूज है। इस डैम की सेफ्टी को लेकर, वाटर लेवल को लेकर ये आर्टिकल डिस्कस करते हैं। सेकंड आर्टिकल सूडान जो एक अफ्रीकन कंट्री है, वहाँ पर मिलिट्री ने जो रूल एस्टेब्लिशमेंट किया है उसको लेकर एक आर्टिकल है। और थर्ड editorial जो वो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर है। तीनों editorial को हम लोग डिस्कस करेंगे वन बाय वन। सबसे पहले बात करेंगे सेफ्टी फर्स्ट। देखिए सेफ्टी फर्स्ट में मेन क्या है, मुल्लापेरियार डैम की सेफ्टी और दूसरी वहाँ पर लोगों की सेफ्टी, इन चीज़ों को इंश्योर करने को लेकर यहाँ पर ये बताया गया है कि Tamil Nadu must assure Kerala that all instrument for monitoring the dam safety are in place. यानी तमिलनाडु और केरला के बीच में इस डैम को लेकर न केवल अब से बहुत ही हिस्टोरिकल एक इश्यूज है, और इसी चीज़ को लेकर डैम के वाटर लेवल को लेकर या डैम से पानी रिलीज़ करने को लेकर या मॉनिटरिंग को लेकर वो सारे इश्यूज़ आपको देखने को मिलेंगे। तो तमिलनाडु को अजूर करना पड़ेगा केरला को कि जो भी इंस्ट्रूमेंट आप यूज़ करेंगे मॉनिटरिंग के लिए डैम सेफ्टी की, वो एक तरीके से यूज़ किए जाएँ, क्योंकि केरला वो स्टेट है जो रिसेंट में फ्लड को फेस कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया कि एक सुपरवाइजरी कमेटी बनाई जाएगी मुल्लापेरियार डैम को लेकर, जो मैक्सिमम वाटर लेवल को रिव्यू करेगी। यानी एक डैम के अंदर मैक्सिमम वाटर लेवल कितना हो सकता है, अगर वो खतरे से खतरे के निशान से ज़्यादा जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वो थ्रेट हो सकता है, वो डैम जो है डैमेज हो सकता है। तो एक लेवल हमें मेंटेन करना होता है। उसी कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे इसके वाटर लेवल को लेकर ही कंट्रोवर्सी जो है इन दोनों स्टेट में देखने को मिलती है। सबसे पहले आप बात करेंगे इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन, तो केरला के अंदर, लेकिन बहुत क्लोज आप अगर आप मैप में देखेंगे मुल्लापेरियार डैम को तो बहुत क्लोज नज़र आएगा तमिलनाडु और केरला के बीच में, लेकिन इसको मेंटेन और ऑपरेट किया जाता है तमिलनाडु के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर क्योंकि ये तमिलनाडु की जो पांच इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है साउथ वाली, उनकी वाटर रिक्वायरमेंट को पूरा करने का काम करता है। इसी चीज़ को लेकर एक पिटीशन जो है वो हियर की जा रही थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। बहुत सारी पिटीशन है, इवन जो इडुकी एक डिस्ट्रिक्ट है केरला के अंदर, वहाँ के सिटीजन ने अपील करी थी सुप्रीम कोर्ट से कि इस डैम डैम में जो वाटर लेवल इंक्रीज हो रहा है ये पूरे इडुकी डिस्ट्रिक्ट, पूरे केरला के लिए जो है थ्रेट हो सकता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे वाटर लेवल बहुत ज़्यादा हैवी रेन हुई, उसकी वजह से इंक्रीज हुआ। और 2014 में अगर आप देखेंगे जो कोर्ट ने एक तरीके से परमिशन दी थी कि 142 फीट तक इसमें वाटर लेवल इंक्रीज हो सकता है। और इसी को लेकर तमिलनाडु ने केयरफुली इसमें जितना पॉसिबल हो सकता है था या जितना पानी वो यूज़ कर सकते थे केयरफुली उन्होंने ट्राई करी। इससे पहले केरला के जो चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन ने, उन्होंने तमिलनाडु के जो सीएम है एम के स्टालिन, उनको लिखा था कि भाई हैवी रेनफॉल हुई है और यहाँ पर अर्जेंट नीड है कि पानी को रिलीज़ किया जाए। देखो बहुत ज़्यादा बारिश होगी, डैम में पानी भरेगा और जब पानी भरेगा तो क्या होगा कि हमें उसको रिलीज़ करना पड़ेगा, अदरवाइज डैम जो है वो डैमेज हो जाएगा या वाटर लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा तो वो डैम को नुकसान पहुंचाने की सिचुएशन में आता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे तो उन्होंने तारीफ़ भी की कि उन्होंने उनकी बात को सुना और इसको लेकर जो है अप्रिशिएट किया तमिलनाडु अथॉरिटीज़ को कि वो केरला की जो डिमांड है उससे एम्पैथी रखते हैं या उससे एम्पैथी मतलब एक समानुभूति, यानी एक तरीके से दूसरे की फीलिंग्स को अंडरस्टैंड करने की जो कैपेसिटी बोलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दोनों स्टेट के बीच में डेफिनेटली ये हिस्टोरिकल इश्यूज़ है, ऐसा नहीं कि पहली बार इश्यूज़ है, लेकिन मेक श्योर कि कोई टेक्निकल और कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट ना बने जब मुल्ला पेरियार डैम के ऑपरेशन और मेंटेनेंस का काम जो है वो कंटिन्यू हो। इसी तरीके से केरला और सेंट्रल गवर्नमेंट को रिक्वायर्ड है कि भाई इसको लेकर जो स्ट्रेंथन डैम को स्ट्रेंथन करना या मेंटेनेंस करना, इसको लेकर काम किया जाए। वाटर लेवल को जो है इस तरीके से मेंटेन किया जाए कि वो डैम को डैमेज ना करे और दोनों स्टेट केरला और तमिलनाडु इवन सेंट्रल गवर्नमेंट भी एक कंसिडरेशन यहाँ पर हो, मॉनिटरिंग की जाए खासकर इसकी सेफ्टी और हेल्थ को, और प्रॉपरली फंक्शन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे इसको लेकर जो है वो डिस्कशन किया जाए दोनों की तरफ से, यानी तमिलनाडु और केरला गवर्नमेंट के द्वारा सेंट्रल गवर्नमेंट की भी इसमें मदद ली जा सकती है। और एक रैशनल अप्रोच के थ्रू ये डिसाइड करिए कि डैम डैम की जो सेफ्टी है वो आप कैसे इंश्योर करेंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और मेन editorial आप बोल सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए भी क्योंकि रिसेंट में जो फ्लड्स की सिचुएशन हम देखते हैं, चाहे वो उत्तराखंड हो या केरला हो या देश के अलग अलग राज्यों में, वहाँ पर डैम्स का क्या रोल है, इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या रोल है, डेवलपमेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बीच में जो डिबेट हो रही है उनके बीच में ये आर्टिकल या उनके बीच में इस तरह के टॉपिक का डिस्कशन करना ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद सेकेंड आर्टिकल डिस्कस करता है कूप इन सूडान या मिलिट्री ने जो रूल एस्टेब्लिशमेंट कर दिया है सूडान में, या जो एक गवर्नमेंट थी उसको हटाकर उन्होंने अपना रूल बना दिया, उसको लेकर यहाँ पर ये आर्टिकल डिस्कस करता है कि सूडान को चाहिए कि ट्रांजिशन जो है वो इमीडिएटली शुरू करे और जो सरकार के या सीएम को, सॉरी पीएम को या जो दूसरे सरकार के अंदर पार्टिसिपेशन थे उनको जो अरेस्ट किया गया है उनको रिलीज़ करिए और कोशिश करिए कि आप फ्री इलेक्शन करवाइए। अफ्रीका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पॉलिटिकल ट्रांजिशन ना होना, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और मिलिट्री रूल्स का बार बार लागू होना, ये कई इश्यूज़ है।
सूडान की मिलिट्री ने डिसॉल्व कर दिया है सॉवरेनिटी काउंसिल को और अपनी उन्होंने जो सिविलियन लीडर्स थे उनसे पावर को छीन कर खुद पावर जो उन्होंने कैप्चर कर लिया। अफ्रीकन कंट्री एक तरीके से बहुत ही फ्रेजाइल है ट्रांजिशन में, खासकर डेमोक्रेसी डिक्टेटरशिप से डेमोक्रेसी। डिक्टेटरशिप का मतलब होता है तानाशाह, डेमोक्रेसी का मतलब होता है प्रजातंत्र या सिविलियन रूल भी आप इसको बोल सकते हैं। इसी कॉन्टेक्स्ट में बहुत सारे लोग वहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और प्रोटेस्ट किसके अगेंस्ट कर रहे हैं? ओमार अल बशीर, इनके रिजीम के अगेंस्ट की एक रेवोल्यूशन लेकर आइए। 2019 में इनको हटा दिया गया था, तब से अब तक सिविलियन और मिलिट्री के बीच में एक आम सहमति बनी थी कि एक कोऑर्डिनेशन किया जाएगा, लेकिन रिसेंट में वहाँ के प्राइम मिनिस्टर को फिर से हटा दिया गया और वहाँ पर मिलिट्री रूल एस्टेब्लिशमेंट कर दिया गया है। इसी चीज़ को लेकर सूडान में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहे हैं कि सूडान में ये जो एक्टिविटीज़ हो रही है ये पूरी न केवल सूडान को बल्कि पूरी दुनिया के लिए ख़राब मैसेज जो है इंडिकेट कर रही है, क्योंकि सूडान की इकोनॉमिक कंडीशन बिल्कुल अच्छी नहीं है। इनके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे lieutenant general Abdel Fattah al Burhan जो कि मिलिट्री चीफ है, इन्होंने कहा कि वो लीडरशिप को जो है हैंड ओवर करेंगे और अभी इन्होंने ये भी अनाउंस किया कि फ़िलहाल जो है गवर्नमेंट जो है वो मिलिट्री के अंडर रहेगी, यानी सरकार को जो है वो मिलिट्री चलाएगी, अभी ट्रांजिशन नहीं किया जाएगा। इनके अलावा यहाँ पर दो तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि किसी भी कंट्री में या तो डेमोक्रेटिक सपोर्टर हो सकते हैं या मिलिट्री सपोर्टर हो सकते हैं। जो डेमोक्रेटिक और मिलिट्री सपोर्टर के बीच में भी प्रोटेस्ट दोनों तरफ देखने को मिलती है। इनके अलावा इस कंट्री के अंदर, सूडान के अंदर लगातार जो इसेंशियल प्राइस है उनमें इंक्रीज हो रहा है और लगातार जो इम्पोर्टेंट, अगर आप इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे, पोर्ट सूडान हो, रेड सी हो, इनको ब्लॉक कर रहे हैं जो ट्राइबल ग्रुप है और वो बोलते हैं कि भाई हमें मदद की ज़रूरत है, क्योंकि सूडान में इस टाइम इकोनॉमिक सिचुएशन बिल्कुल अच्छी नहीं है। एक्यूट शॉर्टेज है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, चाहे फूड हो, करेंसी हो, फ्यूल हो। इवन सिविलियन लीडरशिप जो है एक्यूज़ करती है कि इकोनॉमिक क्राइसिस के बीच में मिलिट्री उनको एक्सप्लॉइट करेगी, उनका शोषण करेगी। इनके अलावा जो बशीर रिजिम का ओवरथ्रो करने के बाद एक डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन स्टार्ट हुआ था, वापस से वही फिर से आना शुरू हो गया और सूडान फिर से इंटरनेशनल आइसोलेशन के अंडर होगा। इस इंटरनेशनल आइसोलेशन का मतलब क्या है कि डिकेड तक जब एक डेमोक्रेटिक सॉरी डिक्टेटरशिप से डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अंदर आया था, जो दुनिया भर ने सैंक्शन लगा रखे थे, उनमें कुछ छूट इनको मिली थी। लेकिन उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे जो आईएमएफ, इन्होंने एक फाइनेंशियल एड भी इनको दी थी कि 50 बिलियन डॉलर की डेट रिलीफ। इससे पहले इनको टेररिज्म स्पॉन्सर की लिस्ट से हटाया गया था, लेकिन फिर से ये खतरा बना, बन सकता है कि इनको टेररिज्म की लिस्ट में इंक्लूड कर दिया जाए और आईएमएफ या दूसरी जो दुनिया की फाइनेंशियल एड्स हैं जो सरकार ह्यूमैनिटी के ग्राउंड पर इनको मिलती है, उनको एक तरीके से फिर से अनाउंस किया जाए या फिर से उनको ना मिल पाए जब यहाँ पर मिलिट्री रूल होगा। हालांकि जब डिक्टेटरशिप से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बनी थी तो उन्होंने अनाउंस किया था कि जो बशीर है इनको वार क्राइम जो इन्होंने किया है हेग के अंदर भेजा जाएगा। इन्होंने ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट वार क्राइम किया है, बड़े संख्या में जेनोसाइड किया है, यानी बड़ी संख्या में लोगों की हत्या की है। और इस कंट्री में जो पावर हंग्री जनरल्स है, पावर हंग्री जनरल्स का मतलब क्या है, सत्ता के लालची जो मिलिट्री वहाँ की है या मिलिट्री रूलर्स हैं, वो जिस हिसाब से अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, लोगों के इंटरेस्ट को बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का के ऊपर जो उन्होंने कंट्रोल किया है, ये सूडान के लिए और वो कंट्री जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस फेस कर रही है उनके लिए बिल्कुल भी अच्छी सिचुएशन नहीं है। तो वहाँ के जनरल को रिक्वायरमेंट है कि इमीडिएटली जिन सर, लीडर्स को, जिन सरकार के रिप्रेजेंटेटिव को उन्होंने अरेस्ट किया है उनको रिलीज़ करिए, ट्रांजिशन गवर्नमेंट को जो वो रिस्टोर करिए और पूरे देश में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए ताकि पूरी दुनिया को एक मैसेज दिया जा सके कि सूडान में भी पॉलिटिकल ट्रांजिशन हमें देखने को मिलता है। तो ये एक मेन editorial में से एक। इसके अलावा editorial एक और डिस्कस करेंगे, ये बहुत ही छोटा सा वीडियो होगा, 10-15 मिनट का, इससे ज़्यादा नहीं होगा। इसमें editorial में डिस्कशन किया गया है preparing for outbreak, Ayushman Bharat health infrastructure mission के बारे में डिस्कस करते हैं कि कैसे ये पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इम्पोर्टेंट एक मिशन है। कोविड नाइन्टीन ने पूरे देश के हेल्थ सिस्टम को ओवरबर्डन कर दिया, ओवरबर्डन इन द सेंस की बहुत ज़्यादा स्ट्रेस किया। और इनके अलावा आउटब्रेक जो हुआ है, या आप देखेंगे देश भर में जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन देखने को मिली, इसने स्टेट्स को और हेल्थ सिस्टम को डेफिनेटली वीक किया है, कमज़ोर किया है। इनके अलावा प्राइवेट सेक्टर को भी उनकी जो इनेबिलिटी है कि इस तरह के जो बर्डन में कैसे health care health care service को प्रोवाइड करने में उनकी भी एक इनेबिलिटी नज़र आती है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में इसको इंडिपेंडेंट फोर्सेस पर नहीं छोड़ा जा सकता और गवर्नमेंट की एक इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में द प्रधानमंत्री Ayushman Bharat health infrastructure mission जो कि एक इम्पोर्टेंट एडिशन है और आने वाले टाइम में इस तरह के आउटब्रेक्स की प्रिपरेशन करने को लेकर सरकार ने ये प्लानिंग करी है कि 64,180 करोड़ यानी 64,180 करोड़ का अगले पाँच सालों में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। किसको लेकर? नेशनल हेल्थ मिशन को लेकर। और इसमें कई सारी स्कीम्स को स्ट्रेंथन किया जाएगा, पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन किया जाएगा, गवर्नेंस कैपेसिटी को इंक्रीज किया जाएगा और वाइड रेंज के जो डायग्नोस्टिक से लेकर ट्रीटमेंट तक इश्यूज है उन सबको इसके अंदर कवर किया जाएगा। Critical care services, critical in the sense की बहुत ज़्यादा जो अर्जेंट बेसिस पर रिक्वायरमेंट है उनको लेकर काम करेगी। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि ट्वेल्व सेंट्रल इंस्टीट्यूशन होंगे, जैसे All India Institute of Medical Sciences है, एम्स जैसे institute, government medical college, district hospital, इन सब में जो है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्टअप करने को लेकर सरकार इस मिशन के अंडर जो है फंक्शन करेगी। इनके अलावा लेबोरेटरीज़ की इंपॉर्टेंस को अंडरस्टैंड करते हुए या आउटब्रेक के दौरान जो एक तरीके से सर्विलेंस सिस्टम हो, डायग्नोस्टिक इंटरफेरेंस हो, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो पूरे देश में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर एक हेल्थ लैब प्रोवाइड करना ताकि एक कॉम्प्रिहेंसिव लेबोरेटरी सर्विसेज हो, उसको लेकर काम किया जाएगा। इनके अलावा integrated deliver deliver clinical public health surveillance और डायग्नोस्टिक सर्विसेज, इनके कॉन्टेक्स्ट में भी कि आने वाले टाइम में इस तरह के आउटब्रेक, इस तरह की एपिडेमिक ना हो, उसको काउंटर कर सके, उसको लेकर जो वो फंक्शन किया जाएगा या सरकार काम करेगी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्टअप करने को लेकर। कोविड नाइन्टीन के सपोर्ट में रिसर्च होंगे, चाहे वो इन्फेक्शियस डिजीज़ के कॉन्टेक्स्ट में हो, बायोमेडिकल रिसर्च हो या एविडेंस जनरेट करने के कॉन्टेक्स्ट में हो, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो, मीडियम टर्म हो या लॉन्ग टर्म, अलग अलग उसमें डिवीजन किया जाएगा। गवर्नमेंट का एम है कि वन हेल्थ अप्रोच को जो है वो फॉलो किया जाए, जिसमें प्रिवेंट, डिटेक्ट और रिस्पॉन्ड किया जाएगा इन्फेक्शियस आउटब्रेक को, जो कि ह्यूमंस और एनिमल्स में देखने को मिलते हैं। इनके अलावा पेंडेमिक पेंडेमिक रिसर्च जो है स्ट्रेंथ करेंगे regional national institution for virology, इसके अलावा रीजनल रिसर्च प्लेटफॉर्म जैसे W H O South East Asia है या बायोसेफ्टी लेवल थ्री लेबोरेटरीज़ को। सर्विलेंस को बूस्टअप किया जाएगा, इसमें ब्लॉक से लेकर डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट से लेकर रीजनल और नेशनल लेवल पर, ताकि डिटेक्ट किया जा सके, इन्वेस्टिगेशन किया जा सके, प्रिवेंट किया जा सके या इस तरह के आउटब्रेक को जो है वो कम्बैट किया जा सके, उनको रोका जा सके। इनके अलावा अगर आप देखेंगे इसमें कई सारे कंट्रोल ब्रांचेज होंगी ताकि हेल्थ प्रमोशन हो सके या अलग अलग स्टेट में जो अलग अलग पॉइंट्स के एंट्री हेल्थ यूनिट्स होते हैं उनको अपग्रेड किया जाए और इन इस सिस्टम को इंटेंसिफाई कर सकें ताकि एक सिक्योर हेल्थ सिस्टम हो जो पूरे देश के लिए, चाहे वो अर्बन हो या रूरल हो, उन सबको मदद करे। प्राइमरी हेल्थ सेंटर को एक्सपेंड किया जाएगा स्मॉलर यूनिट्स के अंडर और वेलनेस सेंटर को भी या पोली पॉलीक्लिनिक्स को या स्पेशलिस्ट क्लिनिक्स को, इन सब को बूस्टअप करने का जो है काम किया जाएगा और हाई क्वालिटी सर्विसेज को एस्टेब्लिशमेंट करना ये प्रायोरिटी के अंदर होगा गवर्नमेंट की, राइट। तीन editorial हमने इसके अंदर डिस्कशन किए, तो इसका जो न्यूज़ वाला पार्ट मैं रिपीट कर दूं, या तो सुबह नौ बजे आएगा या फिर शाम को आएगा। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। Thank you, जय हिंद।